हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel anoop study में। ये आपका प्रश्नावली जो है कि दस दशमलव तीन चलेगा और शेष वीडियो को आप नहीं देख पाए हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे जो है कि आपको सही वीडियो इस तरह से मिलते रहेंगे। दोस्तों ये आपका प्रश्नावली दस दशमलव तीन का क्वेश्चन नंबर वन है और इसमें जो है कि लगभग जितने भी प्रश्न हो सकते हैं यानी चार से पाँच प्रश्नों को इसमें बताया जाएगा। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं प्रश्न नंबर एक को। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। भले ही वीडियो को जो है कि लाइक नहीं कीजिएगा लेकिन तो अपने दोस्तों में जो है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। दो सदिश वेक्टर ए और वेक्टर बी के परिमाण। पहले आप लोग समझे होंगे कि परिमाण आ गया तो परिमाण आपका क्या होता है, पता है ना। चलिए अब पहले भी पढ़ चुके हैं तो दिया है क्या क्या पहले लिख लेते हैं। दिया है, ठीक है, क्या क्या दिया हुआ है, परिमाण। तो परिमाण का मतलब यह हुआ कि वेक्टर ए का मान दिया है, आप वेक्टर क्या दिया हुआ है, बी। करें वेक्टर ए और वेक्टर बी का क्या परिमाण, तो पहला मान दिया है करणी में, करणी में तीन और दूसरा मान है कितना, दो। क्लियर है, पहला मान कितना हुआ करणी में तीन और दूसरा मान कितना है दो। करणी में तीन और दूसरा मान कितना है दो। इसके बाद ये भी कह रहा है कि वेक्टर ए डॉट वेक्टर क्या बी, यानी कि वेक्टर ए दिया हुआ है डॉट वेक्टर क्या बी। ध्यान समझिएगा, अभी आपका अगले चैप्टर में जो है क्रॉस मल्टीप्लाई चलेगा तो मल्टीप्लाई का जो आप लोग जरा जो है कि आप लोग प्रोसेस समझिएगा, मल्टीप्लाई का प्रोसेस क्या चलता है। यदि आपका डॉट प्रोडक्ट है तो यहाँ पर मैं पहले ही क्लियर कर दे रहा हूँ, यानी आई कैप और यदि आई कैप गुणा होता है तो वन होता है, जे कैप और जे कैप का गुणा होता है तो दोस्तों वन होता है, और के कैप और के कैप का गुणा होता है तो दोस्तों क्या होता है वन। यानी कि डॉट प्रोडक्ट में यदि चलेंगे तब, यदि क्रॉस मल्टीप्लाई में चलते हैं तो आपको वहां से चेंजिंग होने लगता है। अब यदि अलग हो तो जैसे मान लीजिए आई कैप और आपका जे कैप है डॉट प्रोडक्ट में तो आपका जीरो हो जाए, ध्यान समझिएगा जीरो हो जाता है। और यदि J cap dot product K cap है तो भी जीरो हो जाता है, और K cap dot product I cap है यदि तो भी क्या हो जाता है जीरो हो जाता है। क्लियर हो रहा है, ये आप प्रोसेस आप याद रखेंगे क्योंकि इस मल्टीप्लाई में आपका यही प्रोसेस चलने वाला है क्वेश्चन नंबर दो में। क्लियर हुआ, चलिए तो हम निकाल लेते हैं। आपको पहले ही दिया हुआ दिया गया vector A dot vector B आपका दिया है अंडर रूट कितना सिक्स, ठीक है। तो अब हम लोग चलेंगे कि दो सदिश वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का कोण यदि निकालना हो तो कॉस थीटा बराबर इक्वल टू होता है vector A dot vector B divide by आपका होता है परिमाण वेक्टर ए डॉट परिमाण वेक्टर क्या बी, ठीक है। चलिए लिखेंगे कि दो सदिश दो सदिशों वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का कोण। तो याद रखिएगा सेम प्रोसेस यही दूसरा में चलेगा, क्लियर है। चलिए तो यहाँ से आपका हो जाएगा कॉस थीटा बराबर होता है vector A dot vector B चाहिए फ्रेंड, यहाँ से वेक्टर ए चाहिए डॉट क्या परिमाण वेक्टर क्या चाहिए बी, क्लियर है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। दो, दोनों प्रोसेस कितना है, छह है ना, डिवाइड बाई इसके बाद हो जाएगा अंडर रूट में कितना दिया हुआ है, वेक्टर ए कितना दिया हुआ है अंडर रूट थ्री, ठीक है, डॉट वेक्टर बी कितना दिया हुआ है अंडर रूट क्या, सॉरी अंडर रूट नहीं है, दो दिया हुआ है ना, ठीक है। इसके बाद हम लोग प्रोसेस चलेंगे कैसे, ध्यान से समझिएगा। यहाँ से आप क्या इस अंडर रूट सिक्स को लिख सकते हैं अंडर रूट दो और डॉट अंडर रूट क्या तीन, डिवाइड बाई क्या अंडर रूट तीन और डॉट कितना दो, क्लियर है। देखिए ध्यान समझिए, ये जो करणी में छह है, यदि हम लोग इसका मल्टीप्लाई करते हैं तो फिर करणी में छह आएगा, यानी कि हम लोग करणी में दो इंटू करणी में तीन रख सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे तो यहाँ से आपका होगा करणी में तीन से करणी में तीन कट जाएगा तो बचेगा करणी में दो डिवाइड बाई कितना दो। इसके बाद हम लोग परिमेयकरण कर देंगे, करणी में दो से नीचे और करणी में दो से क्या ऊपर कर देंगे, तो यह हो जाएगा दो बटा में कितना दो करणी में दो। कहाँ से आई दो आया, यदि हम लोग समान करणी का मल्टीप्लाई करते हैं तो करणी उसकी हटा देते हैं, ये कि दोनों करणी वाली राशि समान है तो दोनों करणी वाले समान है तो करणी हट जाएगा, सिर्फ कितना होगा दो। यहीं पर आपका अलग अलग यदि होता है तो दोनों का आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि जैसे मान लीजिए समझ लीजिए करणी में पाँच हो और मल्टीप्लाई आपका करणी में छः हो तो छः पाँच कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा, क्लियर है। चलिए तो यहाँ से आपका हो जाएगा cos theta is equal to हो जाएगा दो से दो क्या हुआ कट गया, यानी कि एक बटा में हो जाएगा करणी में कितना दो। तो दोस्तों यदि थीटा का मान निकालना चाहते हैं तो कास को इधर भेजेंगे तो कास इनवर्स आपका हो जाएगा एक बटा करणी में कितना दो। तो यहाँ से थीटा बराबर लेंगे, यदि हम लोग डिग्री में मान लेते हैं यानी कास में एक बटा करणी में दो जो है कितने डिग्री का मान है, तो यह है पैंतालीस डिग्री का मान। और यदि 45 को हम लोग पाई में बदलना चाहते हैं तो पाई बाई क्या हो जाएगा फ्रेंड्स फोर। यानी कि जो दो सदिश है वेक्टर ए और वेक्टर बी इनके बीच का कोण होगा पाई बाई कितना होगा फोर। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो को। ये आपका प्रश्न नंबर दो है और अभी जो है कि आप प्रश्न नंबर एक को देखे हैं, जिस तरह से आप प्रश्न नंबर वन को जो है कि पढ़े हैं वही प्रोसेस सेम ये इसमें भी चलेगा, सिर्फ आपको अंतर यह है कि इसमें वेक्टर ए और डॉट वेक्टर बी फाइंड करना है और जो मल्टीप्लाई है यानी कि vector A dot vector B निकालेंगे इस फॉर्म पे आपका चलेगा, यानी कि आई से आई में यदि मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका वन होता है, यदि आई से यदि दूसरे वेक्टर में मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका जीरो हो जाता है, ठीक है। यानी वेक्टर में कैप में यानी कि आई कैप से जे कैप में गुणा करें, यदि डॉट प्रोडक्ट करते हैं यानी गुणा करते हैं तो आपको कितना हो जाएगा जीरो, ठीक है। चलिए यहाँ से मान लेते हैं कि माना यह सदिश दो मान दिया हुआ है ना, तो मान लेते हैं कि एक है वेक्टर ए का यानी कि आई कैप है और माइनस टू जे कैप है और प्लस क्या थ्री के कैप, और दूसरा मान लेते हैं वेक्टर बी बराबर आपका दिया है three i cap minus two j cap और प्लस क्या के कैप, के कैप। अभी मैंने बताया है आपको कि यदि वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच के यदि कोण फाइंड करते हैं तो कोण के लिए आपका फार्मूला पहले भी है कि कॉस थीटा बराबर होता है vector A dot vector B चाहिए और डिवाइड बाई आपका चाहिए परिमाण ए चाहिए और परिमाण किसका चाहिए बी। क्लियर है? तो सबसे पहले हम लोग करेंगे क्या कि वेक्टर ए का परिमाण निकालेंगे और किसका, वेक्टर बी का। इसके बाद निकालेंगे vector A dot vector B, ठीक है, डॉट प्रोडक्ट निकालेंगे हम लोग लास्ट में, ठीक है। इसके बाद तो, तो जो है कि परिमाण पहले निकाल लेते हैं। वेक्टर ए का यदि परिमाण निकालेंगे तो अंडर रूट में आ जाएगा वन का स्क्वायर वन होगा, क्लियर है, और माइनस टू का स्क्वायर प्लस फोर हो जाएगा और प्लस हो जाएगा तीन तिलिके नौ, इजिकल टू आपका हो जाएगा पाँच चार नौ हो गया, ठीक है, सॉरी चार एक पाँच हो गया और पाँच और चार कितना हो जाएगा, पाँच और नौ कितना हो जाएगा चौदह, ठीक है। इसके बाद ये तो आपका परिमाण निकला ना, चलिए परिमाण बी का निकाल लीजिए, देख लीजिएगा कहीं मिस्टेक ना हो। अंडर रूट में आपका हो जाएगा तीन तिली के नौ हो जाएगा प्लस माइनस टू का स्क्वायर फोर और प्लस कितना वन इजिकल टू आपका हो जाएगा अंडर रूट में कितना, यानी कि चार एक पाँच हुआ और पाँच और नौ कितना हो जाएगा चौदह, ठीक है। चलिए इतना तो डॉट प्रोडक्ट यानी कि दोनों का परिमाण निकल चुका ना। अब निकालेंगे vector A dot vector B, तो वेक्टर ए डॉट क्या निकालेंगे वेक्टर बी इजिकल टू हो जाएगा वेक्टर ए का मान यानी कि i cap minus two j cap और प्लस क्या थ्री के कैप। तो इसमें मैं विस्तार से आपको समझाने वाला हूँ, ठीक है। वेक्टर बी बराबर आपका हो जाएगा three i cap minus two j cap और प्लस क्या के कैप। मल्टीप्लाई पहले समझिए, ध्यान से मल्टीप्लाई समझिए, क्योंकि जब क्रॉस मल्टीप्लाई आएगा अगले चैप्टर में क्रॉस मल्टीप्लाई जब चलेगा तो वहां पर आपको बहुत ही कंफ्यूजन होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट आपका जिस तरह चलेगा क्रॉस मल्टीप्लाई में थोड़ा आपका उल्टा होता है, यानी कि आपको थोड़ा मिस्टेक होगा वहाँ पे समझने में। आप जब तक इसको क्लियर नहीं कर पाएंगे वहाँ पे आपको समझ में नहीं आएगा, नहीं आएगा, ठीक है। तो आई कैप से आई कैप ध्यान दीजिएगा, आया ध्यान दीजिएगा, आई कैप से आई कैप में यदि मल्टीप्लाई करते हैं तो आई से आई में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा वन। पहले गुणांक को कीजिए, इसका वन गुणांक है, इसका थ्री, तो वन थ्री या थ्री मल्टीप्लाई आई से आई में मल्टीप्लाई करें तो कितना हो जाएगा वन। क्लियर है। इसके बाद आई से अदरवाइज दूसरे संख्याओं में हम चलेंगे, देखिए आई से यदि जे में करते हैं तो दोस्तों देखिए ध्यान से समझिएगा, यदि आई कैप से जे कैप में करेंगे तो आई कैप से जे कैप में जीरो हो जाएगा और जो भी मान इसके साथ जे कैप का रहेगा सभी वैल्यू क्या कर देगा जीरो। तो इससे अच्छा है कि उसको ना लिखें हम लोग, ठीक है। जे से जेड में करेंगे यानी कि जेड से फिर आई में करेंगे तो ये भी जीरो हो जाएगा, जेड से जे में करेंगे तो ये देखिए माइनस से माइनस में प्लस हो जाएगा, दो दूनी के चार हो जाएगा, और जे से जे में करेंगे तो क्या हो जाएगा, जे कैप से जे कैप में वन।
मल्टीप्लाई वन, क्लियर है। और जे कैप से के में करेंगे तो बी जाती आ रहा है ना, जे से के में करेंगे तो क्या हो जाएगा, ज़ीरो कर देगा, छोड़ दीजिए उसको, ठीक है। इसमें आइए, के से आई में ये भी ज़ीरो हो जाएगा, के से जे में ये भी ज़ीरो भी जाती आ रहा है। अब इसमें देखिए के से के में ये सजाती हो रहा है ना, चलिए प्लस से प्लस में प्लस हो जाएगा, तीन एकम तीन मल्टीप्लाई के कैप से के कैप में क्या वन, ठीक है। यानी कि vector A dot vector B हम लोग फाइंड कर रहे हैं तो तीन एकम तीन हो गया, प्लस चार एकम चार हो गया, प्लस तीन एकम क्या तीन, इजकल टू हो जाए तीन तीन सॉरी तीन तीन छः होगा और छः चार क्या होगा दस। क्लियर है, यानी कि vector A dot vector B क्या फाइंड हो चुका है दस। क्लियर है। चलिए इसके बाद निकालेंगे दो सदिश, यानी कि वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का कोण। ऐसे लिख सकते हैं कि वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का कोण, ठीक है। तो वेक्टर ए वेक्टर बी के बीच का कोण का फार्मूला होता है दोस्तों कॉस थीटा बराबर हो जाएगा वेक्टर ए डॉट वेक्टर क्या हो जाएगा बी डिवाइड बाई परिमाण ए चाहिए और परिमाण क्या चाहिए बी चाहिए। क्लियर है। चलिए vector A dot vector B, तो vector A dot vector B हम लोग का मान फाइंड हो चुका है कितना दस, तो यहाँ पर रख देंगे क्या दस, डिवाइड बाई आ जाएँगे। परिमाण ए और परिमाण बी का वैल्यू कितना है, परिमाण ए क्या है अंडर रूट में चौदह, ठीक है, और ये आपका हो जाएगा करणी में चौदह, यहाँ से हो जाएगा दस बटा में, देखिए सेम करणी वाली राशि समान है, मल्टीप्लाई करें तो करणी हट जाएगी, आप लोग समझते ही हैं। तो यह हो जाएगा दो से कट जाएगा, दो सात चौदह, दो पचे क्या दस, यानी कि आपका हो जाएगा कॉस थीटा बराबर आपका फाइंड हो चुका है पांच बटा में कितना सात। क्लियर है। कॉस थीटा को यदि हम लोग यानी कॉस को हम लोग ये सिर्फ आपका किसका मान चाहिए थीटा, क्योंकि आपको कोण फाइंड करना है, तो यहाँ से कॉस को हम लोग इधर भेजते हैं, यानी कि कॉस का यदि हम लोग को थीटा का मान निकालना है तो कॉस को इधर भेजेंगे तो आपका हो जाएगा कॉस घात इनवर्स में चला जाता है पांच बटा में कितना सात। इनवर्स में कैसे हो गया ध्यान से समझिए, यहाँ से जरा हम समझा देते हैं, इसी पे समझा देते हैं, ठीक है। थीटा का मान निकालेंगे तो थीटा बराबर आपका हो जाएगा, ये होता है वेक्टर ए डॉट वेक्टर क्या होता है बी डिवाइड बाई परिमाण ए और डॉट क्या परिमाण बी, ऐसे आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए ये जो थीटा का गुणांक कॉस है ना, तो कॉस को भेजते हैं तो बाटा में हो जाता है क्या कॉस। ध्यान समझिएगा, जब गुणांक हटाएँगे तो बाटा में जाएगा, तो कॉस यहाँ पर डिवाइड में नहीं जा रहा है, तो इसको अंश में भेजेंगे तो थीटा बराबर हो जाएगा कॉस इनवर्स, यानी कि आपका हो जाएगा vector A dot vector B divide by परिमाण ए और परिमाण क्या बी। क्लियर है। यानी कि इसी तरह से जो है कि हम लोग इतना प्रोसेस ना करके सिर्फ यहाँ से कॉस को इधर भेज देंगे तो आपका हो जाता है क्या इनवर्स। तो ये रहा आपका क्या आंसर। तो यदि वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और व्हाट्सएप पे भी आप जो है कि शेयर कर दीजिए। चलिए हम देखते हैं प्रश्न नंबर तीन को।
ये आपका प्रश्न नंबर तीन है। अभी जो है कि आप जो है प्रश्न नंबर वन, टू और ये आपका थ्री चल रहा है, देख चुके हैं, और ये आपका थ्री जो है कि हम समझा रहे हैं। इसमें आपको प्रक्षेप निकालना है, तो प्रक्षेप के लिए आप घबराइएगा मत कि प्रक्षेप क्या होता है। मैं समझा देता हूँ कि प्रक्षेप जो है कह रहा है कि किस तरह से हम लोग फाइंड करेंगे। तो समझिएगा पहले इसमें किसका किसका मान दिया हुआ है, ठीक है। समझिए, सदिश i cap plus J cap पर सदिश वेक्टर, यानी सदिश जो है कि i cap minus J cap का प्रक्षेप कह रहा है कि जो ये मान दिया गया है इसका जो है कि इस पर प्रक्षेप निकालना है। समझिएगा पहले, तो जिस पर आप लोगों को प्रक्षेप निकालना होगा वह वेक्टर बी मानेंगे आप। जिस पर आपका प्रक्षेप निकालना होगा उसको मानेंगे वेक्टर बी। कभी भी किसी भी सदिश राशि पर प्रक्षेप निकालना होता है तो उसको आप वेक्टर बी मानेंगे। तो देखिए कह रहा है कि i cap plus J cap पर निकालना है पर, यानी कि i cap plus J cap पर सदिश इसका जो एक प्रक्षेप निकालना है इस पर, ठीक है। तो इस पर जब निकालना है और इसका निकालना है इस पर सदिश प्रक्षेप, तो आपका ये आपका कहलाएगा वेक्टर ए बराबर हो जाएगा आई कैप माइनस क्या जे कैप, क्योंकि जिस पर आपका कह रहा है वह वेक्टर बी का मान होगा, तब वेक्टर बी आपका हो जाएगा आई कैप प्लस क्या जे कैप। क्लियर है। तो इसके बाद सबसे पहले हम लोग डॉट प्रोडक्ट निकालेंगे। तो वेक्टर ए डॉट क्या निकालेंगे, vector B. Vector A dot क्या, वेक्टर बी, क्योंकि प्रक्षेप के लिए vector A dot vector B हमें ज्ञात होना आवश्यक है, यानी कि i cap minus J cap और दूसरे क्वेश्चन में हो जाएगा आई कैप प्लस क्या जे कैप, ठीक है। इसके बाद आई से आई में सिर्फ मल्टीप्लाई कर देंगे तो वन हो जाएगा, और इसके बाद जे से जे में कर देंगे तो माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। और जो है कि आई से जे में छोड़ दीजिए क्योंकि जीरो ही हो जाएगा, तो यहाँ से आपका हो जाएगा क्या जीरो, यानी कि vector A dot vector B हम लोग निकाले हैं तो कितना आया है जीरो। तो ये कह रहा है कि वेक्टर ए पर, वेक्टर ए का जो है वेक्टर बी पे क्या निकालिए प्रक्षेप। चलिए लिखेंगे सदिश वेक्टर ए का वेक्टर बी पर प्रक्षेप, यानी कि सदिश वेक्टर ए का वेक्टर बी पर क्या प्रक्षेप। क्लियर है, यानी कि हम लोग निकाल चुके हैं सदिश वेक्टर ए का वेक्टर बी पर यदि हम लोग प्रक्षेप फाइंड करें तो प्रक्षेप आपका हो जाएगा वेक्टर ए चाहिए और डॉट वेक्टर बी चाहिए, आप बाटा में देखिए जिस पे पूछ रहा है उसको जो है कि हर में ले चलेंगे, जिससे देखिए ए का बी पर कर रहा है ना, तो बी पर कर रहा है तो बी हर नीचे रहेगा, ठीक है। हमेशा जो है कि परिमाण जो है बी वाला नीचे रहेगा, क्योंकि जिस पर हम निकालना निकालना होता है वो हर में चला जाएगा, इजकल टू ये आपका जीरो है डिवाइड बाई परिमाण अभी फाइंड नहीं हुआ है ना, तो परिमाण निकाल लेते हैं। चलिए परिमाण निकालने में क्या है, यहाँ से परिमाण बी निकाल लेते हैं, कितना आ रहा है अंडर रूट में वन का स्क्वायर वन प्लस वन का स्क्वायर वन is equal to क्या अंडर रूट टू, तो यहाँ से हो जाएगा अंडर रूट क्या टू is equal to कितना जीरो।
क्लियर है? तो ये रहा आपका प्रक्षेप यानी कि आंसर रहा, यानी कि वेक्टर ए का यदि वेक्टर बी पे हम लोग प्रक्षेप निकालते हैं तो आपका कितना आएगा, जीरो। यानी कि एक बात याद रखिएगा, हर स्थिति में आपका जिस पर कहता है वह वेक्टर बी मानिएगा आप लोग, और जिसका जो है कि निकालना होता है जिस पर उसको उसको मानेंगे क्या, वेक्टर ए। क्योंकि इस पर कह रहा था तो हम लोग वेक्टर बी माने हैं इसको, आ, इसका मान इस पे कह रहा था तो ये रहेगा क्या आपका वेक्टर ए। क्लियर है? चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर चार को। ये आपका क्वेश्चन नंबर चार है, चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। इसका भी जो है कि प्रक्षेप ही निकालना है तो घबराइएगा मत, सेम प्रोसेस वही चलेगा। चलिए हम लोग शुरू कर लेते हैं। देखिए आपको पहले तो ये देखना है कि आखिर में वेक्टर ए कौन सा होगा और वेक्टर बी क्या होगा, ठीक है। चलिए माना कह रहा है कि सदिश i cap plus three j cap plus seven k cap का सदिश, यानी कि इस पर देखिए इस पर कह रहा है ना, तो जब इस पर कह रहा है तो ये तो आपका वेक्टर बी होगा, और इसका कह रहा है इस पे तो ये आपका वेक्टर बी हो गया, और ये क्या हो गया वेक्टर ए। तो ये तो आसान है, वेक्टर ए जो है आपका हो जाएगा i cap plus three j cap plus क्या सेवन के कैप। क्लियर है? और वो आपका उस पर कह रहा है तो इसको क्या मान लेंगे, वेक्टर बी मान लेंगे, तो आपका है सेवन आई कैप और माइनस क्या जे कैप और प्लस क्या एट के कैप, ठीक है। इसके बाद जो बी वाला है उसका पहले तो हम लोग परिमाण चाहिए ना, तो परिमाण निकाल लेते हैं। तो परिमाण निकालेंगे तो आपका हो जाएगा अंडर रूट में सात सते उनचास हो जाएगा, माइनस एक का स्क्वायर एक हो जाएगा, सॉरी माइनस एक का स्क्वायर प्लस एक हो जाएगा, प्लस आठ ही आठ ही चौंसठ is equal to under root में आ जाइए, चार एक पाँच हो जाएगा, आप पाँच नौ कितना हो जाएगा, चौदह को चार हासिल एक, छः चार दस, दस एक क्या हो जाएगा ग्यारह, सही है। चार एक पाँच हुआ और पाँच और नौ कितना हो जाएगा, चौदह को चार हासिल एक, छः चार दस और एक क्या ग्यारह, ठीक है, एक सौ चौदह हुआ ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग निकालेंगे वेक्टर ए डॉट वेक्टर क्या बी, वेक्टर ए डॉट क्या वेक्टर बी निकालेंगे तो आपका हो जाएगा आई कैप और प्लस थ्री जे कैप और प्लस क्या सेवन के कैप। इसके बाद दूसरे क्वेश्चन में आपका हो जाएगा seven i cap minus seven j cap plus क्या एट के कैप। क्लियर है इतना? मल्टीप्लाई करेंगे, आई कैप से आई कैप वाला मल्टीप्लाई कर दिया, सात मल्टीप्लाई आई से आई में वन हो जाएगा। इसके बाद आई से जे में भी करेंगे, के में करेंगे, दोनों जीरो कर देगा, छोड़ दीजिए। इसमें जे से आइए, जे से आई में गुणा करेंगे तो जीरो कर देगा, छोड़ दीजिए इसको। प्लस से जे में से जे में गुणा करेंगे तो प्लस से माइनस है तो माइनस लग जाएगा, तीन एक कम तीन हो जाएगा, मल्टीप्लाई जे से जे में गुणा करेंगे तो एक, ठीक है, प्लस, क्योंकि प्लस से प्लस में, अब के से के में गुणा कीजिए, ठीक ठीक है, इन दोनों में मल्टीप्लाई करें जीरो कर देगा ना, विस्तार से आपको पहले भी समझा चुके हैं हम। तो सात आठ है छप्पन, ठीक है, और मल्टीप्लाई क्या वन, चलिए सात एकम सात मल्टीप्लाई थ्री प्लस यह हो जाएगा क्या छप्पन, तो यहाँ से आई समझिएगा, सात में से तीन घटा दीजिए, चार आधन कितना हो जाएगा छप्पन, आ बराबर कितना दोस्तों साठ। यानी कि vector A dot vector B find हो चुका है कितना, साठ हुआ। तो अब हम लोग लेंगे कि सदिश वेक्टर ए का वेक्टर बी पर प्रक्षेप, प्रक्षेप ऐसे नहीं, प्रक्षेप। तो वेक्टर ए का वेक्टर बी पर यदि हम लोग प्रक्षेप निकालते हैं सदिशों का, तो आपका फार्मूला बनता है vector A dot vector B और डिवाइड बाई परिमाण क्या चाहिए बी। तो यहाँ से आपका हो जाएगा, दोनों का पहले भी मान निकाल चुके हैं, vector A dot vector B का साठ हुआ है ना, और डिवाइड बाई आपका हो जाएगा परिमाण कितना निकला हुआ है अंडर रूट में कितना एक सौ इकतालीस। क्लियर है, एक सौ क्या इकतालीस, ये रहा आपका क्या आंसर। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और अपने हाँ दोस्तों में शेयर नहीं करते हैं वीडियो तो देखते हैं जरूर, लेकिन आप जो है कि शेयर भी नहीं करते हैं तो शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में, जो कि आपका ये प्रश्न नंबर चार तक रहा इस वीडियो में। अगले वीडियो में हम लेकर चलेंगे प्रश्न नंबर पाँच से।